हाँ जी, तो बच्चों आज की क्लास में हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं और इस चैप्टर का नाम है ओवरहेड्स। ये चैप्टर कहता है कि अगर आप मुझे समझना चाहते हैं तो आपको बिल्कुल जल्दबाजी नहीं करनी होगी, पेशेंस रखनी होगी। हमने पूछा बताओ ऐसा क्यों? चैप्टर कह रहा है अगर मुझे पढ़ने में या मुझे समझने में आप जल्दबाजी करोगे तो फिर ये चैप्टर कहता है कि मैं ओवर द हेड्स गुजर जाऊँगा। तो अक्सर स्टूडेंट को ना परेशानी रहती है, वो कहता है कि सर ओवरहेड्स चैप्टर में हमें बड़ी परेशानी है। तो कोई परेशानी नहीं है, एकदम आसान चैप्टर है, लेकिन इस चैप्टर की एक डिमांड है कि आपको पेशेंस रखनी पड़ेगी, जल्दबाजी नहीं करनी। और हमारे बच्चे कह रहे हैं सर हमसे ज्यादा पेशेंस किसमें हो सकती है, बताओ, आपको ऑनलाइन सुनते रहते हैं। तो हमारे बच्चों के लिए ओवरहेड चैप्टर में कोई परेशानी नहीं है। तो आइए और मेरे साथ साथ सभी बच्चे स्टार्ट करने जा रहे हैं चैप्टर ओवरहेड्स। ठीक है सर, तो आइए और मेरे साथ नोट करते हैं। हमारे चैप्टर का नाम है ओवरहेड्स और हमारी बुक में ओवरहेड्स के नाम के दो चैप्टर हैं। एक तो है चैप्टर नंबर 4 और फिर है चैप्टर नंबर 5। तो चैप्टर नंबर 4 जो है ना, आप इसे थ्योरी समझ लीजिए और इस पर ज्यादा आपको इंपॉर्टेंस देने की जरूरत नहीं है। और मेरे साथ साथ सीधा चैप्टर नंबर 5 की बात करेंगे। होता क्या है, ज्यादा थ्योरी समझते हैं तो कंफ्यूज हो जाते हैं, जब हम प्रैक्टिकल बनाते हैं तो हमारे माइंड में इमेज अपने आप बनती है। तो आइए चैप्टर नंबर 5 के ऊपर आते हैं। तो हम सीधा चैप्टर नंबर 5 की बात आपके साथ करेंगे और चैप्टर का नाम है मेरे पास ओवरहेड्स। सिंपल सा चैप्टर है। सबसे पहले हम आपको यह बताएँगे कि इस चैप्टर में हमने पढ़ना क्या है। तो इस चैप्टर के अंदर हमने आपको क्या-क्या समझाना है। सबसे पहले तो हमने आपको बताना है, पहले मीनिंग लिख लेते हैं। Now what is the meaning of overheads, या यूँ कहें कि ओवरहेड्स होते क्या हैं। बच्चा कह रहा है सर मुझे अभी तक ये अच्छे से पता नहीं चला ओवरहेड्स होते क्या हैं।
ऐसा खर्चा जिसका प्रोडक्ट के साथ डायरेक्ट कनेक्शन नहीं पता चल पा रहा उसे बोलते हैं Overheads. जिसका डायरेक्ट कनेक्शन पता चल रहा है ना आपको, उसे बोलते हैं डायरेक्ट कॉस्ट। और Overheads मेरी क्या है? Indirect cost. सर ऐसा कौन सा खर्चा है जिसे हम डायरेक्टली रिलेट कर नहीं पा रहे? ठीक है, आप रेस्टोरेंट में खाना खाने गए और वहाँ पर उन्होंने पानी पिलाने के लिए डिस्पोजल ग्लास रखा हुआ है। रेस्टोरेंट वाला कह रहा है कि ये पानी के ग्लास भी तो मेरी कॉस्ट का हिस्सा है, खर्चा हो रहा है। अब इस कॉस्ट को मैं अपने शाही पनीर की कॉस्ट में ऐड करता हूँ, इसे मैं पाव भाजी की कॉस्ट में ऐड करता हूँ। अब बच्चा कंफ्यूज कह रहा है, बताओ सर पानी पीने का डिस्पोजल ग्लास उसकी कॉस्ट इस पे कैसे जोड़ लेता है? ये टिश्यू पेपर की कॉस्ट जोड़ लेता है वो तो। ठीक है, वो कहता है मेरे रेस्टोरेंट के बाहर जो सिक्योरिटी गार्ड वाला है मैं तो उसकी भी कॉस्ट इसमें जोड़ लेता हूँ। ये जो आपकी बिलिंग काउंटर पर बैठा हुआ आपकी बिलिंग कर रहा है उसकी लेबर के चार्जेस जोड़ लेता हूँ। मेरी इलेक्ट्रिसिटी है, एयर कंडीशनिंग है, मेरी मार्केटिंग है, बहुत सारे एग्जाम्पल हैं ऐसे जो अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि बताइए शाही पनीर बनाने में उसकी कितनी कॉस्ट डालूं, दाल मखनी में कितनी कॉस्ट डालूं, पाव भाजी में कितनी डालूं, मसाला डोसा में कितनी डालूं, आप कहोगे सर ये तो बड़ा कठिन सवाल है। कठिन इसलिए है क्योंकि उस खर्चे में और जिस प्रोडक्ट में मैं कॉस्ट डाल रहा हूँ उसमें डायरेक्ट रिलेशन निकालना मुश्किल है। ऐसी सारी कॉस्ट मेरे लिए इनडायरेक्ट कॉस्ट है और हम आपको बताएँगे बिजनेस करना है तो सारी की सारी कॉस्ट को रिकवर करना जरूरी है। ठीक है सर, तो Overheads का मतलब क्या है? तो Overheads का मतलब होता है, सिंपल शब्दों में बात करें, Overheads मींस एग्रीगेट ऑफ, जो मैंने ग्लास, टिश्यू पेपर ये सब एग्जाम्पल दिए उसे हम बोलते हैं इनडायरेक्ट मटेरियल क्योंकि वो सामान था। इनडायरेक्ट लेबर जो मैंने आपसे कहा बिलिंग करने वाला पर्सन है, सिक्योरिटी गार्ड है, and indirect expenses, rent, electricity, advertisement, ये सब। ठीक है। Indirect cost, indirect cost is that cost which can not be क्या कहूँ, इजीली भी कह सकता हूँ, डायरेक्टली भी कह सकता हूँ, कन्वीनियंटली भी कह सकता हूँ। Indirect cost is that cost which cannot be easily charged on each unit of output. जो भी सामान आप बनाते हो उस सामान को बनाने में वो कितनी कॉस्ट खर्च हुई ये बताना बहुत ही मुश्किल है। <clears throat> तो सर क्या करेंगे? In order to charge indirect cost on finished goods, following steps are required. अगर आप इन खर्चों को प्रोडक्ट के ऊपर डालना चाहते हो तो आपको क्या स्टेप्स करने होंगे, ये बातें आपको समझनी होंगी। ठीक है सर, क्या करना होगा? तो इसके लिए करना ये होगा, number one, collect your overheads, collect your overheads department wise. Department wise का मतलब यह है कि आपके जितने भी खर्चे हैं वो खर्चे कहां कहां पर हो रहे हैं पहले ये बताओ। सर खर्चे कहां कहां पर हो रहे हैं, इससे आपका क्या मतलब है? मैंने कहा देखिए सिंपल सी बात है, मान लेते हैं आपके स्कूल का एग्जाम्पल लेते हैं, छोड़, छोड़ स्कूल छोड़ो ना, अब हम कॉलेज में आगे चलिए, कॉलेज का एग्जाम्पल लेते हैं। कॉलेज के अंदर स्टाफ रूम है तो स्टाफ रूम के खर्चे इकट्ठे करो। सर कॉलेज के अंदर प्रिंसिपल मैडम का रूम है तो प्रिंसिपल मैडम के रूम में क्या खर्चे हो रहे हैं वो कलेक्ट करो। क्लासरूम जहाँ पर आप पढ़ रहे हो वहाँ क्या खर्चे हो रहे हैं, लाइब्रेरी, लाइब्रेरी में क्या खर्चे हो रहे हैं, आपके यहाँ पर ऑडिटोरियम में क्या खर्चे हो रहे हैं। यानी अगर आप खर्चों को प्रोडक्ट वाइज पता नहीं लगा सकते हो तो पहले यह पता लगाओ कि वो खर्चे कहाँ पर हो रहे हैं, उसे बोलते हैं कॉस्ट सेंटर। और कॉस्ट सेंटर बोलूँगा तो बच्चे घबराएँगे, तो मैंने उसको नाम दे दिया डिपार्टमेंट। इसका मतलब अगर ये आपका बिजनेस है या ये आपकी बिल्डिंग है तो बिल्डिंग का जो हिस्सा है ना, दैट इज कॉल्ड डिपार्टमेंट। किस डिपार्टमेंट में कितने खर्चे हो रहे हैं पहले ये बताओ।
चाहे वो डिपार्टमेंट प्रोडक्शन करता है या वो डिपार्टमेंट प्रोडक्शन नहीं करता है। जैसे कि मान लीजिए हम आपके साथ बात करते हैं किसी फैक्ट्री की। अब फैक्ट्री के अंदर कई सारे छोटे-छोटे बिल्डिंग्स बनी हुई हैं, तो हमने उसे नाम दे दिया डिपार्टमेंट। हमने कहा बताओ किस डिपार्टमेंट में कितना खर्चा हुआ। अब सर फैक्ट्री के अंदर इतने सारे कमरे क्यों हैं? हो सकता है किसी जगह प्रोडक्शन हो रही हो, हो सकता है किसी जगह, अ, स्टाफ बैठ के खाना खाता हो, कैंटीन हो, हो सकता है किसी जगह पर फैक्ट्री के किसी हिस्से में, अ, स्पोर्ट्स क्लब बना हुआ हो, जो भी बना हुआ है। आपको हिस्से डिपार्टमेंट वाइज खर्चे को पहले इकट्ठा करना होगा। तो collect your overheads department wise. इसको आगे चल के आप समझ लोगे, इसको हम बोलते हैं primary distribution, primary distribution of overheads. जब आप ये वाला काम कर लोगे ना तो फिर हम अगला काम करेंगे। अगला काम होगा secondary distribution of overheads. Secondary distribution of overheads. इसका मतलब सर काम को दो बार करना पड़ेगा। मैंने कहा हाँ जी, काम को आपको दो बार करना पड़ेगा। ठीक है, जब आप दो बार काम कर लोगे तो क्या हो जाएगा, अब मुझे पता लग जाएगा फाइनली कि मैंने कहां कहां किस किस डिपार्टमेंट में कितने कितने खर्च किए। सर अगर ये पता लग जाएगा तो फिर क्या करोगे? फिर मैं जब ये पता लग जाएगा, मान लो रेस्टोरेंट का एग्जांपल लेता हूं। हमारे यहां ना तीन तरह के रेस्टोरेंट चलते हैं। एक में सर हम बनाते हैं नॉर्थ इंडियन फूड, एक में हम बनाते हैं सर साउथ इंडियन फूड, और एक में हम बनाते हैं सर मान लीजिए चाइनीज फूड। तीन तरह के मेरे पास रेस्टोरेंट है। एक में नॉर्थ इंडियन खाना बन रहा है, एक में साउथ इंडियन बन रहा है और एक में चाइनीज बन रहा है। तो जब यह पता लग गया कि किस डिपार्टमेंट का खर्चा कितना है, तो फिर मैं क्या करूंगा, नॉर्थ इंडियन वाले डिपार्टमेंट के खाने पर जो खर्चा हुआ वो नॉर्थ इंडियन डिशेस के ऊपर ट्रांसफर करूंगा, साउथ इंडियन डिपार्टमेंट का खर्चा साउथ इंडियन डिशेस पे ट्रांसफर करूंगा, और, अ, चाइनीज डिपार्टमेंट का खर्चा चाइनीज डिशेस के ऊपर ट्रांसफर कर दूंगा। ठीक है, तो इसे हम बोलेंगे Overheads रिकवरी रेट। इसका नाम होगा ओवरहेड रिकवरी रेट।
ठीक है, ये तीन चीजें हम लोग करेंगे और फिर बाद में हम आपको बताएँगे कि इस चैप्टर के अंदर ना एक लास्ट टॉपिक और हमारे पास आएगा जिसे हम बोलेंगे अंडर या over recovery of overheads, under या फिर ओवर रिकवरी ऑफ ओवरहेड्स। ठीक है, अच्छा जी, अब हम सबसे पहले बात करने जा रहे हैं आपके साथ primary distribution of overheads. Now sir what is primary distribution of overheads? ठीक है सर, प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन का सिंपल सा मतलब आप समझ लो, अगर मैं आपको थोड़ी देर बिजनेस से बाहर समझाने की कोशिश करूँ तो मान लीजिए मैं एक छोटे से परिवार की बात करता हूँ, आपके घर की बात करता हूँ। आपके घर में मान लीजिए, छोड़ थोड़ी देर के लिए मान लीजिए चार लोग रहते हैं। एक परिवार में, अपना घर छोड़िए, एक परिवार में मान लो चार लोग रहते हैं। मेरी बात समझने के लिए ऐसे समझो, एक फादर है, एक मदर है और दो बच्चे हैं। मदर भी अर्निंग है, फादर भी अर्निंग है, दोनों अर्निंग है और दोनों बच्चे सर पढ़ रहे हैं, तो इसका मतलब घर में चार लोग हैं। ऐसे ही मैंने कहा कि मान लो एक फैक्ट्री है, फैक्ट्री में चार डिपार्टमेंट हैं। फैक्ट्री में बात करेंगे तो डिपार्टमेंट की बात करेंगे, फैमिली में बात कर रहे हैं तो पर्सन्स की बात कर रहे हैं। ठीक है सर, चार लोग हैं फैमिली में। अब मैं आपसे कह रहा हूँ कि बताओ फैमिली में जो खर्चा होता है, टोटल जो फैमिली में खर्चा होता है, उस खर्चे में फादर का खर्चा कितना है, मदर का खर्चा कितना है, बच्चे का खर्चा कितना है, दूसरे बच्चे का खर्चा कितना है, ये इसको बोलते हैं primary distribution of overheads. Business आपका एक है, वहाँ पर सर फैमिली एक है। बिजनेस के अंदर डिपार्टमेंट है तो सर फैमिली के अंदर मेंबर है। बिजनेस में हम डिपार्टमेंट वाइज खर्चे की बात कर रहे हैं और फैमिली में हम पर पर्सन कितना खर्चा हुआ उसकी बात कर रहे हैं। इस काम को करने के लिए हमें दो बातें समझनी है। नंबर वन, तो प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ओवरहेड्स, इसे हम बोलते हैं डिपार्टमेंटलाइजेशन। तो departmentalisation of overhead involves Two things. तो आपको दो स्टेप्स करने हैं प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन में। पहले वाले को हम बोलते हैं एलोकेशन और दूसरे को हम बोलते हैं अपोर्शनमेंट। ठीक है जी, अब हमने आपको बताना है कि सर ये अपोर्शनमेंट क्या है और ये एलोकेशन क्या है। ठीक है जी, ऐसा करते हैं कि पहले हम आपको छोटा सा एग्जांपल दे देते हैं, फिर काम और आसान हो जाएगा, क्या दिक्कत है। मैंने आपको सिंपलिसिटी से समझाने के लिए फैमिली का एग्जांपल लिया। मदर है, चलो पहले फादर है, मदर है, एक सन है, एक डॉटर है, चार लोग हैं। सिंपल कंसेप्ट समझना है तो मैं फैमिली में जो खर्चे हो रहे हैं उसे बांटना चाहता हूं कि उसमें फादर की वजह से कितना है या फादर कितना खर्चा कर रहा है, मदर कितना कर रही है। सबसे पहले खर्चे की बात करते हैं, सर मोबाइल का बिल आया, मोबाइल फोन का बिल आया। अब जब मोबाइल फोन का बिल आएगा तो मोबाइल फोन अगर फादर यूज करते हैं तो वो फादर के नाम का आएगा, मदर यूज करती है मदर के नाम का आएगा, और अगर बच्चों में से किसी को मोबाइल दिला रखा है तो फिर उनके नाम का आएगा। तो खर्चा अगर किसी पर्टिकुलर पर्सन का है, अलग-अलग वो खर्चा है, सेपरेट खर्चा है, तो ऐसे खर्चे को हम बोलते हैं एलोकेटेड Overheads। एलोकेटेड का मतलब है कि आपको पता है ये खर्चा किसका है, किसी एक पर्टिकुलर डिपार्टमेंट का ही खर्चा है, दूसरे का नहीं है, तो उसे बोलते हैं एलोकेटेड Overheads। अब मैं ये आपको बता रहा हूं, मोबाइल फोन मान लीजिए चारों यूज करते हैं, लेकिन चारों का बिल अलग-अलग आता है, तो जिस खर्चे का अलग-अलग अमाउंट पता चल जाए, डिपार्टमेंट वाइज अलग-अलग पहले से ही पता हो, उसे बोलते हैं एलोकेटेड Overheads। तो सबसे पहले समझेंगे what is allocation of Overheads। तो पहला कंसेप्ट हो गया एलोकेटेड Overheads। तो क्या लिखेंगे एलोकेटेड Overheads में?
Allocated overheads means the indirect cost belongs to one department only. ये केवल एक ही डिपार्टमेंट की कॉस्ट है। And, and it means charging oblique transferring full cost to a specific department to which it relates. It means charging या transferring full cost to a specific department to which it relates. इसका मतलब अगर किसी डिपार्टमेंट में कोई ऐसा खर्चा होता है जो केवल उसी डिपार्टमेंट में ही हो रहा है, तो इसका मतलब वो खर्चा तो उसी डिपार्टमेंट का है, उसी के अकाउंट में जाके उसको डाल दो। जैसे मैंने एग्जांपल दिया मोबाइल बिल का। अब बच्चे को दूसरे एग्जांपल से ज्यादा क्लियर होगा। अब मैं दूसरे एग्जांपल की बात करता हूं। सर घर का इलेक्ट्रिसिटी का बिल आया। अब घर का इलेक्ट्रिसिटी का जो बिल आया तो ये इलेक्ट्रिसिटी चारों ने यूज की है, तो ये बिल चारों का मिलाकर था, और जो चारों का मिलाकर था तो उसे मुझे चारों फैमिली मेंबर्स में डिवाइड करना पड़ेगा ऑन सम रीजनेबल बेसिस। तो अगर कोई खर्चा आपका कंबाइंड हो रहा है तो उसे हम फैमिली मेंबर्स में कैसे बांटेंगे, उसे हम बोलते हैं अपोर्शनमेंट। और यही काम हम बिजनेस में भी करेंगे। अगर कोई खर्चा कंबाइंड होगा तो उसे बिजनेस के सेगमेंट्स में कैसे डिवाइड करना है ये हम सीखेंगे, इसी को हम बोलते हैं अपोर्शनमेंट। तो सेकंड कंसेप्ट है मेरे पास अपोर्शनमेंट ऑफ Overheads. तो अपोर्शनमेंट का मतलब हो गया apportionment is the process of dividing. इसमें हमें क्या करना पड़ता है, हमें खर्चे को बांटना पड़ता है। It is the process of dividing Total overhead cost among various departments on some suitable, suitable मतलब इक्विटेबल बेसिस। तो आपके पास कोई ना कोई रीजनेबल या सूटेबल या कोई आधार होना चाहिए जिसके बेसिस पर आप इसे बांटोगे। सर ऐसा आप क्यों कर रहे हो? This is done because the overhead is incurred commonly for various departments. अच्छा, अगर मैं इसका एग्जाम्पल दूँ आपको तो इसका एग्जाम्पल समझिए आप। सपोज आपकी फैक्ट्री रेंटेड है तो फैक्ट्री का रेंट क्या होगा? पूरी फैक्ट्री का रेंट है सर ये, और पूरी फैक्ट्री के अंदर अगर अलग-अलग डिपार्टमेंट चल रहे हैं तो वो सभी डिपार्टमेंट का कंबाइंड हो गया। कंबाइंड होगा तो फिर मुझे इसे बांटना तो पड़ेगा ही ना। तो ऐसे कई खर्चे होते हैं जिसे हम अपोर्शन करते हैं। बच्चा कह रहा है बताओ इतने बड़े हम हो गए, अगर खर्चा पहले से ही अलग-अलग दिया हुआ है तो करना क्या है? कुछ भी नहीं। तो अ, अल्टीमेटली हमने यही तो सीखना है कि अगर खर्चा कंबाइंड है तो उसे कैसे बांटा जाए, यही मेन बात है। ये सीख जाएँगे तो डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा। और इसमें भी हमने ये सीखना है कि आखिरकार सर वो सूटेबल बेसिस क्या होंगे जिनके आधार पर हम अपोर्शनमेंट करेंगे। तो सभी बच्चे अब हेडिंग डालेंगे, basis for apportionment of overheads. और मैं आपको बता दूँ कि मैं आपके साथ ना सीधा सबसे पहले फैक्ट्री में होने वाले ओवरहेड्स की बात कर रहा हूँ। आपने पढ़ा है कॉस्ट शीट के अंदर एक होते हैं फैक्ट्री ओवरहेड्स, एक होते हैं ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड्स, एक होते हैं सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड्स। इन तीनों के अंदर जो हमारे पास मोस्ट पॉपुलर और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है that is factory overheads. तो मैं आपके साथ फैक्ट्री ओवरहेड्स की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो फैक्ट्री में खर्चों को कैसे बांटना है ये मैं आपको बता रहा हूँ।
तो in a factory all the departments are of two categories. हमारे पास फैक्ट्री में जो भी जितने भी डिपार्टमेंट हैं वो दो तरह के हैं। कौन सी दो तरह के हैं? तो one are production departments and others are service departments. अगर फैमिली के संदर्भ में बात करूँ तो मैं कह रहा हूँ फैमिली के अंदर दो तरह के मेंबर्स हैं। पहले वो जो कमाते हैं प्रोडक्शन डिपार्टमेंट्स, दूसरे वो जो कमाते नहीं हैं, सर वो तो पढ़ रहे हैं, तो वो पढ़ रहे हैं तो वो कमाने वाले लोगों के ऊपर डिपेंडेंट हैं। ऐसे ही फैक्ट्री में है सर्विस डिपार्टमेंट। सर्विस डिपार्टमेंट क्या करती है? कुछ प्रोडक्शन नहीं करती, लेकिन बहुत जरूरी है। घर का एग्जाम्पल लेके सोचिए, सर हमारी मदर तो हाउसवाइफ है, तो मदर हाउसवाइफ है तो सर्विस डिपार्टमेंट है। अगर मदर अपना काम नहीं करेगी तो ना बच्चे स्कूल जा पाएँगे, ना फादर अपने काम पर जा पाएँगे, बड़ी परेशानी हो जाएगी। तो सर्विस डिपार्टमेंट भी जरूरी है, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट भी जरूरी है। प्रोडक्शन डिपार्टमेंट सपोर्ट करता है सर्विस डिपार्टमेंट को कि आप खर्चों की चिंता मत करो, आपके खर्चे उठाना मेरी जिम्मेदारी है। और सर्विस डिपार्टमेंट कहता है कि आप भी चिंता मत कीजिए, आपकी हेल्प करना मेरी ड्यूटी है। तो फैक्ट्री में दो तरह के डिपार्टमेंट हैं, एक वो जो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट की हेल्प करते हैं, उन्हें बोलते हैं सर्विस डिपार्टमेंट, और दूसरे वो जो प्रोडक्शन करते हैं उन्हें बोलते हैं प्रोडक्शन डिपार्टमेंट। ठीक है सर, सर्विस डिपार्टमेंट के कुछ एग्जांपल दो। मैंने कहा बेटे बाद में दूँगा। सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन दरअसल सर्विस डिपार्टमेंट के ऊपर ही ज्यादा फोकस करता है। अभी क्या है, बहुत कुछ बताना है, अगर मैं ज्यादा बातें बताऊँगा ना आपको तो फिर प्रोसीजर लेंदी हो जाएगा। मुझे आपको क्वेश्चन भी करवाने हैं ना आज, तीनों पार्ट दिखाने हैं, प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन, सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन, फिर ओवरहेड्स की रिकवरी, ये तीनों बातें समझानी है और एक क्वेश्चन भी कराना है आपको। ठीक है सर। तो Various overheads, various overheads are combined for many departments. मैं कहना चाहता हूं कि हमारे पास बहुत सारे खर्चे आएंगे <coughs> जो कंबाइंड खर्चे होंगे और वो बहुत सारे डिपार्टमेंट्स के होंगे। And we need to and we need to divide those expenses among various departments on some basis. किसी ना किसी आधार पर हम उसे डिवाइड करेंगे और इसी को हम बोलते हैं it is called apportionment. Some of those costs and their basis are as follows. तो हमारे पास कई सारे खर्चे आएंगे और हम उन खर्चों को कैसे अपोर्शन करेंगे, आइए जी फटाफट देखते हैं। सर खर्चे का नाम बताइए। तो पहले हम खर्चे का नाम लिखते हैं costs related to factory building. जो भी हमारे खर्चे होंगे फैक्ट्री बिल्डिंग से जुड़े हुए उनकी बात करते हैं। सर एग्जांपल दो। देखो सबसे पहले तो फैक्ट्री का रेंट, फैक्ट्री की बिल्डिंग का डेप्रीसिएशन, फैक्ट्री की बिल्डिंग का रिपेयर एंड मेंटेनेंस, फैक्ट्री की बिल्डिंग के अंदर अगर हीटिंग की जरूरत है, लाइटनिंग की जरूरत है, एयर कंडीशनिंग की जरूरत है। रेस्टोरेंट में गए तो रेस्टोरेंट के अंदर एयर कंडीशनिंग रखनी पड़ती है। तो हम क्या कहना चाहते हैं, हम कह रहे हैं कि भाई इन सभी खर्चों को जो कि फैक्ट्री के बिल्डिंग से जुड़े हुए हैं, इन सब में देखना पड़ेगा कि किस डिपार्टमेंट ने कितना एरिया ऑक्यूपाई कर रखा है। तो इस पर on the basis of floor area, ठीक है सर। इसके बाद सर बात करते हैं फैक्ट्री की प्लांट एंड मशीनरी के बारे में।
Factory plant and machinery. Factory plant and machinery में सर कौन कौन सा खर्चा आएगा? तो फैक्ट्री की प्लांट एंड मशीनरी का डेप्रिसिएशन हो सकता है, फैक्ट्री की प्लांट एंड मशीनरी का इंश्योरेंस हो सकता है, रिपेयर एंड मेंटेनेंस हो सकता है, इस तरह से। अब क्या है, मान लीजिए हमारी फैक्ट्री में, लेट अस सपोज हमारी फैक्ट्री के अंदर टोटल 50 एसी लगे हुए हैं। हमने किसी को कॉन्ट्रैक्ट दिया कि भाई 50 एसी की सर्विस और मेंटेनेंस का ये आपको हमने पूरे साल का कॉन्ट्रैक्ट दे दिया, 1 लाख रुपए हमने दे दिए। अब फैक्ट्री के अंदर मान लो 6 डिपार्टमेंट हैं, तो किस डिपार्टमेंट के ऊपर कितना खर्चा ट्रांसफर करूं? तो मैं पूछूंगा ये बता दीजिए किस डिपार्टमेंट के अंदर कितनी वैल्यू के एसी लगे हुए हैं, वैल्यू के बेसिस पर बांट सकते हैं। सर वैल्यू से ज्यादा नंबर ऑफ एसी के बेसिस पर भी बांट सकते हो। हाँ, जब आप खर्चे बांटोगे तो बेटे बिल्कुल मत घबराना, कभी-कभी एक से ज्यादा बेसिस भी आएंगे, तो इसमें कोई घबराने की बात नहीं है। वैसे मैं इन जनरल जब फैक्ट्री के प्लांट एंड मशीनरी के खर्चों की बातें करूंगा तो मैं कहूंगा on the basis of value of asset, हम वैल्यू के बेसिस पर उसको ट्रांसफर करेंगे। Number 3, sir factory power. Factory power को ना हम लोग कई बार मोटिव पावर भी बुलाएंगे। तो होता क्या है, जब आप घर का भी एग्जांपल देखेंगे तो आपके घर में भी दो तरह की इलेक्ट्रिसिटी की लाइन जा रही हैं, एक पावर लाइन है और एक लाइट लाइन है। पावर लाइन वो बड़े-बड़े सॉकेट होते हैं जिसके अंदर आप फ्रिज का सॉकेट लगाते हो, एसी का सॉकेट लगा देते हो, उसे बोलते हैं पावर सॉकेट। ऐसे ही फैक्ट्री के अंदर भी पावर सॉकेट होते हैं जहां पर मशीनरी कनेक्ट की जाती है, और पावर का बिल अलग आता है और लाइट का बिल अलग आता है। तो जो आपकी पावर का बिल आया कैसे बांटूं? ठीक है जी सर, इसके लिए मेरा पहला बेसिस क्या है? हॉर्स पावर या फिर किलोवाट आवर्स, हॉर्स पावर या फिर किलोवाट आवर्स। ठीक है, इसके बारे में मैं आपको नोट लिखवा देता हूं। चलिए, कई बार ऐसा होता है कि मेरे पास एक से ज्यादा विकल्प उपलब्ध हैं, फिर मैं क्या करता हूं, दोनों में से जो बेहतर विकल्प है उसको लेने की कोशिश करता हूं। जैसे समझिए आपके घर में दो कार हैं, एक मान लीजिए आपके घर में छोटी कार है और एक आपके घर में बड़ी हैवी कार है, एसयूवी समझ लीजिए। अब मैं कह रहा हूँ कि आपने सिटी के बाहर घूमने जाना है तो हैवी वाली कार से जाइए, वो ज़्यादा अच्छा है। अब आप कहो सर क्या मैं छोटी कार से नहीं जा सकता? जा तो आप उससे भी सकते हो, लेकिन वो ज़्यादा बेहतर है। <clears throat> तो हमारे पास <clears throat> Overheads बांटने के लिए कई बार ऐसा होगा एक से ज़्यादा बेसिस होंगे, घबराना मत। तो हम आपको बता रहे हैं <clears throat> कि एक से ज़्यादा बेसिस हो तो कैसे काम करेंगे। If working hours of machines are different, then power expenses should be divided in the ratio of, तब आप क्या करोगे, आप हॉर्स पावर को नंबर ऑफ मशीन आवर्स से मल्टीप्लाई करोगे और फिर जो आएगी उस रेशियो के अंदर आप डिस्ट्रीब्यूट करोगे। <clears throat> सर इसका मतलब क्या है? इसका मतलब सुनने की कोशिश करना। सर किचन के अंदर फ्रिज लगा है, फ्रिज 24 घंटे चलता है, लेकिन सर किचन के अंदर एक और माइक्रोवेव ओवन रखा हुआ है, वो थोड़ी ही देर काम करता है। कमरे में एसी है, एसी बिजली ज़्यादा खाता है, लेकिन एसी हो सकता है आप 24 घंटे नहीं चला रहे हो, तो दोनों में फर्क हो गया ना। तो अगर आपके यहाँ पर सारी मशीनरी सारा समय चलती रहती हैं तो केवल उनकी हॉर्स पावर देख लो और हॉर्स पावर के बेसिस पर उस खर्चे को बांट दो। लेकिन अगर आपके पास ऐसा सेटअप है कि कुछ मशीन पूरा दिन चलती हैं, कुछ मशीन्स कम समय के लिए चलती हैं, तो फिर आपको इन दोनों के मल्टीप्लिकेशन के साथ काम करना चाहिए। ठीक है सर, ये बात हमने समझ ली। अगला देखते हैं। अगला खर्चा है मेरे पास सुपरविजन, देखरेख। जैसे आप स्कूल में देखते हैं कि एक फ्लोर इंचार्ज है, वो फ्लोर इंचार्ज आती है जाती है, देखती है कि सब क्लासेस के अंदर, सेक्शन के अंदर काम ठीक से हो रहा है कि नहीं हो रहा, तो इसको बोलते हैं सुपरविजन। सुपरविजन के अंदर भी हमारी फर्स्ट प्रेफरेंस क्या रहेगी, तो हमारी फर्स्ट प्रेफरेंस रहती है नंबर ऑफ एम्प्लॉइज।
क्योंकि सुपरविजन दरअसल एम्प्लॉइज को सुपरवाइज करने की बात कर रहा है, लेकिन अगर नंबर ऑफ एम्प्लॉइज क्वेश्चन में नहीं दिया हुआ तो क्या करेंगे सर? तो फिर मेरी सेकंड प्रेफरेंस रहती है फ्लोर एरिया। कई बार काम को ऐसे भी बांटा जाता है कि भाई इन दो डिपार्टमेंट को सुपरवाइज आप कर लेना, इन तीन डिपार्टमेंट को सुपरवाइज आप कर लेना। तो सुपरविजन का एरिया के साथ भी संबंध है। ठीक है सर। सिमिलरली अगर आपको लाइटनिंग का खर्चा दिया है, रोशनी का खर्चा दिया है, तो लाइटनिंग के भी मेरे पास दो मेथड हो सकते हैं। मेरी सबसे पहली प्रेफरेंस रहेगी नंबर ऑफ लाइट पॉइंट्स। ये बताओ कितने लाइट पॉइंट्स आपके यहाँ पर डिपार्टमेंट में लगाए गए हैं। लेकिन अगर नंबर ऑफ लाइट पॉइंट्स के बारे में ना पता हो तो फिर मेरी सेकंड प्रेफरेंस रहेगी एरिया। सिमिलरली स्टोर्स का खर्चा दिया गया है, अगर स्टोर्स का खर्चा दिया जाएगा तो इसमें मेरी फर्स्ट प्रेफरेंस रहेगी मटेरियल रिक्विजिशन, और अगर मटेरियल रिक्विजिशन नहीं दी होगी तो मेरी सेकंड प्रेफरेंस हो जाएगी value of direct material. Value of direct material. Similarly हो सकता है आपको स्टाफ वेलफेयर दिया हो, तो स्टाफ वेलफेयर का खर्चा मैं किस बेसिस पर बांटूँगा? तो क्योंकि ये एम्प्लॉय से जुड़ा हुआ खर्चा है तो मैं नंबर ऑफ एम्प्लॉइज लूँगा। ठीक है सर। अगर मुझे इनडायरेक्ट वेजेस दी होंगी तो मैं कोशिश करूँगा इसे बांटूँगा on the basis of direct labour cost, on the basis of direct labour cost.
अगर मुझे दिया हो जनरल ओवरहेड्स, मिसलिनियस एक्सपेंसेस या फिर सन्ड्री एक्सपेंसेस, तो बड़ी परेशानी है, क्योंकि ये तो बता ही नहीं रहा कि किस चीज का खर्चा है। जनरल को मैं क्या समझूं, किस चीज से जुड़ा हुआ खर्चा है, तो ऐसे में परेशानी होगी, लेकिन आपको घबराना नहीं है। तो ऐसे में मेरी पहली प्रेफरेंस रहेगी कि मैं इसे डायरेक्ट वेजेस की रेशो में बांट लूँगा। अगर डायरेक्ट वेजेस उपलब्ध नहीं होगी तो फिर मैं मशीन आवर्स का इस्तेमाल करूँगा या लेबर आवर्स का इस्तेमाल करूँगा, और हो सकेगा तो क्वेश्चन में इसके रिगार्डिंग एक नोट दे दूँगा जी कि इस खर्चे के बारे में तो कुछ कहा नहीं जा सकता, इसलिए हमने ऐसा कर लिया। तो आपने समझना है कि मैंने क्या काम आपको करवाना है। मैंने करवाना है कि कॉमन खर्चे की डिस्ट्रीब्यूशन। इसके लिए आपको रिजिड होने की जरूरत नहीं है कि सर अगर मैंने ऐसा कर दिया तो क्या मैंने गलत कर दिया, क्योंकि बुक ने तो किसी और तरीके से कर दिया। तो टीचर कहता है कि देखो खर्चे में और आपके बेसिस में कोई रिलेशनशिप होना चाहिए, एक से ज्यादा रिलेशनशिप होते हैं, इसीलिए आपका बेसिस भी एक्सेप्ट हो सकता है अगर वो बुक से अलग है, लेकिन वो लॉजिकल होना चाहिए। हमने आपको थोड़ा सा हिंट के बेसिस पर बता दिया कि देखिए हमारे हिसाब से ये बेसिस हैं। बाकी आपकी बुक के पेज नंबर 240 के ऊपर भी उन्होंने ये छोटी सी एक लिस्ट बना करके दी हुई है। ठीक है सर, आगे बढ़ जाते हैं। आपके पास पूरा समय है बुक को खोल के पढ़ने के लिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है ना। आगे बात करते हैं। अब मैंने आपको बताना है कि हम लोग क्या काम करेंगे। तो हमने बेसिकली ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन शीट बनानी है। ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन शीट बनानी है। ठीक है सर। जब हम ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन शीट बनाएँगे तो हम उसमें क्या बनाएँगे, एक कॉलम बनाएँगे पर्टिकुलर्स का, एक कॉलम बनाएँगे बेसिस का, एक बड़ा कॉलम बनाया प्रोडक्शन डिपार्टमेंट्स का और एक सर्विस डिपार्टमेंट्स का। तो पहले मैं बना लेता हूँ, फिर आप इसको लिखना। यहाँ तो हम क्या लिखेंगे, खर्चे का नाम, कौन सा खर्चा किस बेसिस पर, यहाँ लिखेंगे हमारे पास कितने प्रोडक्शन डिपार्टमेंट हैं और यहाँ लिखेंगे कि हमारे पास कितने सर्विस डिपार्टमेंट्स हैं। अभी मैं मान लेता हूँ कि हमारे पास तीन प्रोडक्शन डिपार्टमेंट हैं ए बी सी और दो सर्विस डिपार्टमेंट हैं डी और ई। तो ये स्टेटमेंट ऐसे बनेगी। फिर फर्दर अगर आप प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में कॉलम बनाना चाहो तो ऐसे आप कॉलम बना लेना। इस तरीके से पहले मैं अपनी फॉर्मेट बनाऊँगा, फिर फॉर्मेट के अंदर क्या लिखूँगा, सबसे पहले लिखूँगा direct costs. Direct cost production department की इग्नोर कर देना, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट की डायरेक्ट कॉस्ट को इग्नोर कर देना, क्योंकि प्रोडक्शन डिपार्टमेंट ने जो प्रोडक्शन की है उसकी डायरेक्ट कॉस्ट तो मेरी कॉस्टिंग में पहले से ही जा चुकी है। अब आए सर्विस डिपार्टमेंट। सर्विस डिपार्टमेंट ने कोई प्रोडक्शन तो की नहीं है, उसने तो सर्विस दी है, तो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के प्रोडक्ट की कोई अलग से तो कॉस्ट होनी नहीं है, तो उसकी डायरेक्ट कॉस्ट कहाँ जाएगी? तो उसकी डायरेक्ट कॉस्ट हम अपने ओवरहेड्स के अंदर डाल देंगे। यानी कि production department, sorry service department की डायरेक्ट कॉस्ट दरअसल बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से इनडायरेक्ट कॉस्ट है। ठीक है सर, तो डायरेक्ट कॉस्ट के बाद में हम लोग क्या करेंगे, डायरेक्ट कॉस्ट के बाद में हम लोग लेंगे फिर एक तो लेंगे एलोकेटेड Overheads. एलोकेटेड Overheads कितना सिंपल होता है कि वो तो आपको बताया होता है कि ये खर्चा किसका है, जिसका है उसमें डाल देना। फिर आएगा मेरे पास कॉमन एक्सपेंसेस। ये कॉमन एक्सपेंसेस ही मेरे लिए प्रॉब्लम की बात है, तो मैं इनको अपोर्शन करूँगा और उसके लिए कोई ना कोई सूटेबल बेसिस लूँगा। और खर्चे बार-बार आते रहेंगे, खर्चा नंबर एक, खर्चा नंबर दो, खर्चा नंबर तीन, और मैं इन्हें बार-बार किसी ना किसी बेसिस पर बांटता रहूँगा। जब मेरे खर्चे खत्म हो जाएँगे तो फिर मुझे पता लग जाएगा कि मैंने किस डिपार्टमेंट पर कितना खर्चा किया। और जब मुझे यह पता लग जाएगा तो इसका नाम होता है प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन।
प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब होता है कि हर एक डिपार्टमेंट के खर्चे को इकट्ठा कर लो, चाहे वो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है चाहे वो सर्विस डिपार्टमेंट है। उसके बाद क्योंकि सर्विस डिपार्टमेंट कोई प्रोडक्शन नहीं कर रहा, इसीलिए उसका खर्चा प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के साथ जोड़ा जाएगा, वरना इसके खर्चे की रिकवरी नहीं हो पाएगी क्योंकि इसने कोई प्रोडक्शन नहीं की है। तो फिर हम करते हैं सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन। सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब होता है सर्विस डिपार्टमेंट के खर्चे को उठाना और प्रोडक्शन डिपार्टमेंट पे ट्रांसफर करना। सर ऐसा क्यों किया आपने? क्योंकि सर्विस डिपार्टमेंट कह रहा है कि जी मैंने क्या किया, मैंने कुछ प्रोडक्शन थोड़ी ना की, मैं तो आपके सहायता करने के लिए काम कर रहा था। जैसे कि आप देखते हो अकाउंट्स ऑफिस होता है, अकाउंट्स ऑफिस कुछ प्रोडक्शन थोड़ी ना कर रहा है, आपका स्टाफ रूम कुछ प्रोडक्शन थोड़ी ना कर रहा है, लाइब्रेरी कोई प्रोडक्शन थोड़ी ना कर रही है, तो इन सब के खर्चे इनके ऊपर ट्रांसफर करेंगे। फैमिली के एग्जाम्पल की बात करें तो बच्चे कह रहे हैं पापा मम्मी हम तो पढ़ रहे हैं, और पापा मम्मी कह रहे हैं हाँ चिंता मत करो, तुम्हारे खर्चे हमारी जिम्मेदारी है, तो हमने ले लिए, अपने ऊपर ले लिए। अब ये हमारे पास क्या हो गया, अब ये हमारे पास टोटल खर्चे आ गए और ये खत्म हो गए, जीरो हो गए। अब हमें यह पता लग गया कि हमने ए डिपार्टमेंट पर टोटल इतना खर्चा किया, बी पर टोटल इतना खर्चा किया, सी पर इतना खर्चा किया। अब इन डिपार्टमेंट में आपने प्रोडक्शन की है, तो फिर आप क्या करोगे, आप इसको रिकवर करने के लिए कोई ना कोई रेट ढूंढोगे, जिसके हमारे पास बहुत सारे मेथड है, अभी उस पर चर्चा नहीं करेंगे। तो हम रेट निकाल लेंगे, इसका रेट निकालेंगे, इसका रेट निकालेंगे, इसका रेट निकालेंगे। जब रेट निकल जाएगा तो फिर प्रोडक्ट के अंदर वो कॉस्ट हम ट्रांसफर कर देंगे। और ये कोई एक क्लास में समझने की चीज नहीं है, ये तीन स्टेजेस जो आपको समझने हैं, इसके लिए अभी कई सारी क्लासेस लगेंगी। मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि ये चैप्टर कहता है पेशेंस रखनी होगी, लंबा प्रोसेस है, ठीक है। तो आज हम पूरा ये तीनों प्रोसेस वाला एक क्वेश्चन आपको करके दिखाएँगे, एक दो क्वेश्चन होमवर्क में भी देंगे, लेकिन मेनली चर्चा आज इसी के ऊपर रहने वाली है। फिर आने वाली क्लासेस में इसकी चर्चा होगी, फिर इसकी चर्चा होगी, बहुत लंबा समय लगेगा। सर बिना टाइम वेस्ट किए आप हमें यह बता दो कि हमें कौन सा क्वेश्चन करना है। मैंने कहा रुकिए मैं आपको बताता हूं। चलिए मुझे मिल गया जिसमें हम ये तीनों चीजें कर सकते हैं, वो है हमारी बुक का अनसॉल्व्ड क्वेश्चन नंबर 1।
पढ़िए। The following data were obtained from the books of Light Engineering Company for the half year ended 30th September. Calculate departmental overhead rates for each of the production department. यानी क्वेश्चन को आखिरी तक करके दिखाना है, मतलब वो ओवरहेड के रिकवरी रेट की भी बात आपसे कर रहा है कि ओवरहेड रिकवरी रेट तक निकाल के दिखाना। तो प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन होगी, सेकेंडरी होगी, तब जाके ये रेट निकलेगा। Assuming that overheads are recovered as a percentage of direct wages. कह रहा है कि अभी तो आपने ओवरहेड रिकवरी के मेथड पढ़े नहीं है, तो आपको मैं एक मेथड बता देता हूं, आपने कभी कॉस्ट शीट में भी डिस्कस किया था, परसेंटेज ऑफ डायरेक्ट वेजेस। जानकारी सुन लो, ए बी सी तीन प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है, एक्स और वाई दो सर्विस डिपार्टमेंट है, ठीक है। Direct wages, direct material, number of employees, electricity के kilowatt hours, light points, asset value मतलब मशीनरी किसके पास कितनी वैल्यू की लगी हुई है और एरिया किस डिपार्टमेंट ने कितना ऑक्यूपाई कर रखा है। तो ये सारी आपको इंफॉर्मेशन है, जैसे यूज करनी हो वैसे यूज करना, ठीक है सर। नेक्स्ट पेज पर आते हैं। नेक्स्ट पेज पर हमें खर्चे दिए हुए हैं छह महीने के, stores, motive power, electric lighting, labour welfare, depreciation, repair, general overheads, rent and taxes. अब बताइए ये सारे खर्चे कॉमन है कि एलोकेटेड है? सर कॉमन है, और कॉमन खर्चों को आपने पाँच डिपार्टमेंट में ट्रांसफर करके दिखाना है, और उसके लिए क्या बेसिस होंगे? उन्होंने कहा हम आपको ये बेसिस बता रहे हैं, उनमें से जो अच्छा लगे वो कर लेना। बताएँ, काम करना शुरू करें? यस सर, आइए जी। समय हमारे पास <clears throat> कम है और हमें जल्दी से काम करना है, तो सभी बच्चे जल्दी से शुरू हो जाएँगे और मुझे बताएँगे कि हम कौन सा क्वेश्चन करने जा रहे हैं। सर हम करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर वन, अनसॉल्व्ड क्वेश्चन है, महेश्वरी मित्तल बुक, और मेरे एडिशन का पेज नंबर है 296। इस काम को करने के लिए हमें बनानी पड़ेगी Overheads Distribution शीट। बनाने का तरीका मैंने आपको बता दिया था।
सबसे पहले कॉलम में रहेगा पर्टिकुलर्स, पहले मैं बनाता हूं फिर आप बनाना। दूसरे में रहेगा बेसिस, फिर रहेंगे तीन प्रोडक्शन डिपार्टमेंट हैं और दो सर्विस डिपार्टमेंट हैं। तो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट एक, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट दो, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट तीन और सर्विस डिपार्टमेंट। ये हैं production departments, service departments, A B C X और वाई। अब देखो सर्विस डिपार्टमेंट एक्स और वाई का मतलब है मुझे ये नहीं पता कि ये किस तरह की सर्विस देते हैं। अगर यहां पर सर्विस का नाम लिख दिया जाता ना तो क्वेश्चन के अंदर सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन भी हैवी हो जाती। तो क्वेश्चन ने सर्विस डिपार्टमेंट को हल्का रखा है, ठीक है ना, ठीक है सर। और यहां पर आएंगे सूटेबल बेसिस और यहां पर आएंगे हमारे पास पर्टिकुलर्स। शुरू करने से पहले सबसे पहले मैं डायरेक्ट कॉस्ट लूंगा। अगर क्वेश्चन ने बताई है डायरेक्ट मटेरियल, डायरेक्ट वेजेस, और हमें दोनों बताई हुई हैं। और ध्यान रखना है कि ये सिर्फ और सिर्फ सर्विस डिपार्टमेंट्स की लेनी होती है, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट की नहीं लेनी होती, सिर्फ और सिर्फ सर्विस डिपार्टमेंट की लेनी होती है। तो चेक कीजिए, 1500, 1000, 1000 और 1000, मटेरियल नीचे दिया है, वेजेस ऊपर दिया है, तो पहले ये खर्चा डाल दो 1500, 1000, 1000 और 1000। इसके बाद मेरे पास सबसे पहला खर्चा जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है स्टोर्स Overheads.
Stores overheads. स्टोर्स को बांटने के लिए मेरे पास सबसे पहला तरीका तो था मटेरियल रिक्विजिशन मुझे बता दी जाती, लेकिन क्वेश्चन ने जो डाटा दिया उसमें मटेरियल रिक्विजिशन नहीं है, तो मटेरियल रिक्विजिशन को भूल जाओ और सोचो सर स्टोर्स का मतलब होता है सामान, तो सामान की अगर खर्चे की कॉस्ट को डिवाइड करना है तो सामान की वैल्यू ले लो, तो ये ले लूंगा value of direct material. Stores overhead के लिए बेस बनाऊंगा वैल्यू ऑफ डायरेक्ट मटेरियल। अब देखिए सर, डायरेक्ट मटेरियल देखेंगे, department A, department B, department C, department X, department Y. Direct material, direct material है यहां 3000, 2500, 2000, 1500 और 1000। टोटल 3 2 5 55 75 8 9 10, टोटल हो गया 10,000। और मेरे पास स्टोर्स का खर्चा है 400। तो मेरे पास बांटने के दो तरीके हैं। पहला तरीका, ए का खर्चा होगा 400, इन सब के टोटल से डिवाइड कर दो और इसके अमाउंट से मल्टीप्लाई कर दो। सिमिलरली बी का खर्चा होगा 400 इंटू 2500 अपॉन 10,000। इसका मतलब पहला तरीका तो ये हो गया, एक्सपेंसेस को टोटल वैल्यू से डिवाइड कर दो और इंडिविजुअल वैल्यू से मल्टीप्लाई कर दो। अब बच्चा कह रहा है सर इसमें रटवा क्या रहे हो, ये तो हम पार्टनरशिप में पढ़ते हुए आए हैं कि अगर इसे 5 पार्टनर्स में बांटना हो तो कैसे बांटोगे, रेशियो निकाल लो, या तो आप ऐसे बांट लो या आप रेशियो निकाल लो। अब देखो इसकी रेशियो सिंप्लिसिटी से आसानी से निकल रही है। इन सभी को मैं 500 से डिवाइड करता हूं तो 5 6 ज़ा 30, 5 5 ज़ा 25, 5 4 ज़ा 20, 5 3 ज़ा 15, 5 2 ज़ा 10। तो रेशियो आ गई 6 5 4 3 2। अब सर इसका खर्चा हो जाएगा 6 बाय Twenty five by twenty, four by twenty, three by twenty, two by twenty. मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि कई बार ना रेशियो निकालना आसान होता है तो बच्चा रेशियो में डिवाइड कर देता है, और कई बार अमाउंट डिफरेंट हो जाते हैं और बच्चा रेशियो निकाल नहीं पाता तो वो सोचने लगता है कि सर कैसे करूं। तो आप वैल्यू के बेसिस पर भी डिवाइड कर सकते हो, रेशियो निकाल के भी कर सकते हो। जहां रेशियो निकाल पाओ रेशियो कर लेना, क्योंकि रेशियो से कैलकुलेशन छोटी हो जाती है। ठीक है सर, आइए जी, तो मैंने इसकी रेशियो यूज कर ली, सिक्स फाइव फोर थ्री और टू। बांटिए फोर हंड्रेड रुपीज को इस रेशियो में बांट दीजिए, बताइए कितनी आ रही है, जल्दी से बताइए। मेरे पास आ रही है one twenty, one hundred, eighty, sixty और फोर्टी। स्टोर्स ओवरहेड के बाद अगला खर्चा है मोटिव पावर। फिफ्टीन हंड्रेड का खर्चा है मोटिव पावर का। तो पावर के लिए क्या यूज करूंगा, हॉर्स पावर या किलोवाट आवर्स? क्या गिवन है, किलोवाट आवर्स गिवन है, तो किलोवाट आवर्स की रेशियो में डिवाइड कर दो। अब सर किलोवाट आवर्स दिए हुए हैं ए के एट थाउजेंड, सिक्स थाउजेंड, फिर से सिक्स थाउजेंड, फिर टू थाउजेंड और फिर थ्री थाउजेंड। चलिए, खर्चा है फिफ्टीन हंड्रेड का, तो इसकी रेशियो निकालना तो सर एकदम सिंपल हो गया, ये कट गया, तो यानी एट सिक्स सिक्स टू और थ्री, आठ छह चौदह, छह बीस, दो बाईस और तीन पच्चीस, यानी फिफ्टीन हंड्रेड को ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करना है। फिफ्टीन हंड्रेड डिवाइडेड बाय ट्वेंटी फाइव, ये आया सिक्सटी, और फिर इसे मल्टीप्लाई करते जाएंगे, sixty into eight, four eighty, sixty into six, sixty into six, sixty into two, sixty into three. Sir आपने बड़ी जल्दी जल्दी कर दिया, ऐसी भी क्या जल्दी है? मैंने कहा कोई बात नहीं ना, खुद से करो। लाइटनिंग बेस बताओ sir, number of light points, yes number of light points given है, अगर number of light points given नहीं होते तो एरिया की रेशियो में डिवाइड कर देता। लाइट पॉइंट्स गिवन है मेरे पास 10, 15, 15, 5 और 5, तो 1 1 3 3 2, 3 3 6 2 8 और 2 10। और खर्चा कितना है? लाइटनिंग का खर्चा है सिर्फ 200 रुपए, तो बांट दो, 40 rupees, 60 rupees, 60 rupees, 20 rupees, 20 rupees. Lightning के बाद खर्चा है लेबर वेलफेयर। अब लेबर वेलफेयर का मतलब होता है एम्प्लॉइज को कुछ चाय पानी नाश्ता कराया होगा, यही लेबर वेलफेयर है। तो इसके लिए बेसिस होते हैं नंबर ऑफ एम्प्लॉइज। तो मेरे पास नंबर ऑफ एम्प्लॉइज कितने हैं? लेबर वेलफेयर का खर्चा तो है 3000 और नंबर ऑफ एम्प्लॉइज मेरे पास हैं 200, 150, 150, 50 और 50। तो सर 1, 1, 3, 3 और 4, 12, डिवाइड कर दो। 3000 डिवाइडेड बाय 12, 250। तो यहां पर थे 4 की रेशो 1000, यहां थी 3 की रेशो 750, 750, 250, 250। आप अपना टाइम ले सकते हैं, मुझे लगा कि इसमें कोई ज्यादा लंबी चौड़ी बात नहीं है तो मैंने फटाफट लिख दिया। डेप्रीसिएशन, वैल्यू ऑफ मशीनरी। अब डेप्रीसिएशन का खर्चा मुझे दिया हुआ है 6000 और वैल्यू ऑफ मशीनरी मुझे दी हुई है 50,000, 30,000, 20,000, 10,000 और 10,000। तो 5 3 2 1 1, तो ये भी हो गई 12। तो 12 में इसको डिवाइड कर दो, तो 6000 डिवाइडेड बाय 12, 500 रुपए। तो 500 इंटू 5, 500 इंटू 3, 500 इंटू 2, 500 इंटू 1 और 500 इंटू 1। डेप्रीसिएशन के बाद रिपेयर एंड मेंटेनेंस।
तो रिपेयर एंड मेंटेनेंस भी वही वैल्यू ऑफ मशीनरी 53211। तो रिपेयर एंड मेंटेनेंस का खर्चा पूरे 1200 रुपए है, तो 5 3 2 1 और 1। रिपेयर एंड मेंटेनेंस के बाद मेरे पास आ गया जनरल ओवरहेड्स। अब जनरल ओवरहेड्स ना आपको डराएगा, तो मैं रेड पेन से लिख देता हूं। यहां मेरे पास सबसे पहला था डायरेक्ट वेजेस, ठीक है, और इसके रिगार्डिंग ना आप एक नोट दे देना कि हमारे पास जनरल ओवरहेड्स क्या पता किस चीज के खर्चे हैं, तो हमने डायरेक्ट वेजेस के बेसिस पर इसको बांट दिया। तो मेरे पास डायरेक्ट वेजेस कितनी थी, 7000, 6000, 5000, 1000, 1000। तो रेशियो हो गई 7 6 5 1 और 1, 7 और 6 13, 18, 19, 20, तो टोटल हो गया 20। और जनरल ओवरहेड्स है मेरे पास 10,000 के, तो 10,000 को डिवाइड करेंगे 20 से, 500, तो इन सबको 500 से मल्टीप्लाई करते चलो, बांटिए जनरल ओवरहेड्स। ये हो गया सर 3500, ये हो जाएगा 3000, ये हो जाएगा 2500, ये हो जाएगा 500 और ये हो जाएगा 500। इसके बाद मेरे पास है रेंट एंड टैक्सेस। अब रेंट एंड टैक्सेस को हम बांटेंगे on the basis of floor area. Area की रेशियो है 800, 600, 600, 200, 200, तो 1 1 3 3 4, 4 3 7, 3 10 12, और टोटल खर्चा है 600 रुपए का, तो ये हो गया 50 रुपए। सबको 50-50 रुपए से मल्टीप्लाई कर दो, 50 into 4 200, 50 into 3 150, 150, 50, 50। लीजिए प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन मेरी कंप्लीट हो गई। टोटल कीजिए कितना आ रहा है, 120, 480, 40, 1000, 2500, 500, 3500 और 200, 8340, 100, 360, 60, 750, 1500, 300, 3000, 150, 6220।
Eighty, three sixty, sixty, seven fifty, one thousand, two hundred, twenty five hundred, one fifty, fifty, one hundred, fifteen hundred, one thousand, sixty, one twenty, twenty, two fifty, five और वन सिक्स हंड्रेड और five fifty, forty one hundred, one thousand, one thousand, forty, one eighty, twenty, two fifty, five hundred, one hundred, five hundred और फिफ्टी, थ्री सिक्स फोर जीरो। अभी मैंने कंप्लीट कर लिया है प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन। अब सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन कहती है कि जो सर्विस डिपार्टमेंट का खर्चा है ना, वो इन तीनों में शिफ्ट होगा। तो ये 4100 शिफ्ट होगा और ये 3640 शिफ्ट होगा। अब सर इन दोनों का खर्चा इन तीनों पर कैसे शिफ्ट होगा, तो ये मैं नहीं बता सकता क्योंकि सर्विस डिपार्टमेंट के ऊपर लिखा हुआ है एक्स और वाई। एक्स और वाई क्या होते हैं हमें क्या पता। अगर यहाँ कुछ डिटेल लिखी होती तो फिर मैं अपना कंसेप्ट चलाता। अच्छा, जैसे यहाँ खर्चे का नाम दिया है, जैसे यहाँ लिखा होता कैंटीन तो मैं कहता नंबर ऑफ एम्प्लॉइज, यहाँ लिखा होता स्टोर्स डिपार्टमेंट तो मैं कहता वैल्यू ऑफ मटेरियल या मटेरियल रिक्विजिशन। तो सबसे अच्छी बात है अगर यहाँ पर X Y A B C D लिखा है तो इसका मतलब इनका खर्चा डिस्ट्रीब्यूट करने का तरीका क्वेश्चन बताएगा, आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ क्वेश्चन से पूछना है। तो लिखा है apportion expenses of department X in four is to three is to three ratio and department of Y in the proportion of direct wages of ABC respectively. इसका मतलब हो गया इसकी तो रेशियो दी हुई है four is to three is to three और इसके लिए रेशियो लेनी है direct wages. Service department X, service department Y, तो ये बांट दीजिए। तो सर ये इसके ऊपर और खर्चा आएगा 1640, 1230 और 1230, और इसका डायरेक्ट वेजेस की रेशियो में बांटोगे 7, 6 और 5, सेवन सिक्स और फाइव, तो ये आएगा one four one six, one two one three और वन जीरो वन वन। अब इन सबको टोटल कर दीजिए। तो फैक्ट्री में जो टोटल खर्चा हुआ था वो पाँच डिपार्टमेंट के ऊपर हुआ था। ये दो डिपार्टमेंट कोई सामान नहीं बनाते, इसीलिए इनका खर्चा उठाने की जिम्मेदारी इनकी हो गई। तो अब हमारा टोटल जो खर्चा निकल करके आया वो निकल के आया 11,396, इसको जोड़िए 8,663 और इसको जोड़िए 7,341। अब सर इस खर्चे को रिकवर करना पड़ेगा प्रोडक्शन से, और कैसे रिकवर करेंगे? तो मैंने आपको कॉस्ट शीट वाले चैप्टर में बताया था कि ओवरहेड्स को रिकवर करने के देर आर सिक्स मेथड्स, तो आपको हम आगे चल के पढ़ाएँगे, लेकिन अभी के लिए क्वेश्चन ने कहा है कि इसको आप on the percentage of direct wages बताओ। ये भी एक मेथड होता था अगर आपको ध्यान हो, और कॉस्ट शीट में तो बहुत बार हमने इस मेथड को यूज किया था। Overhead rate as a percentage of direct wages, तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ overhead divided by direct wages into hundred. ये वाला फॉर्मूला लगाने के लिए वो आपसे कह रहा है। ठीक है सर, तो ये वाला फॉर्मूला लगा दीजिए। ओवरहेड्स हैं 11,396, 11,396 डिवाइडेड बाय 7,000, six, one sixty two point eight, तो इसका आ गया 162.8। इसकी वेजेस थी 6,000, तो इसका रेट आ गया 144.38, और इसकी वेजेस थी 5,000, तो आ गया 146.82। लीजिए, हमने क्वेश्चन नंबर 1 को कंप्लीट कर दिया। बहुत सिंपल सा कंसेप्ट था। अब आपके पास इसके रिलेटेड दो होमवर्क में क्वेश्चन है। हमारी बुक में एक तो इलस्ट्रेशन नंबर 5.1 है, हमारी बुक का पेज नंबर 241, ठीक है।
होमवर्क में इलस्ट्रेशन नंबर 5.1 पेज नंबर 241 मेरे एडिशन का, और साथ ही साथ इलस्ट्रेशन नंबर 5.2। 5.1 तो इतनी सिंपल है कि उसमें कुछ है ही नहीं। 5.2 लाइट इंजीनियरिंग फैक्ट्री कंपनी, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन आप करेंगे। ये बिल्कुल हमारे जो एग्जाम्पल था बिल्कुल उसी के जैसा ये क्वेश्चन है हमारे पास। ये है आपका पेज नंबर 242। ये आपके पास होमवर्क जाएँगे दो क्वेश्चन, और आज की क्लास में इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम आपको पहले सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन मतलब सर्विस डिपार्टमेंट के बारे में और गहराई से बताएँगे कि जब उनके नाम दिए हों तो उनके खर्चे को कैसे बांटा जाता है। ठीक है सर, आज इतना ही। Okay, tata, bye bye, see you.